मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे बायर कंपनी की Larvin दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, Larvin दवाई जिसका कि आपने बाजार में खूब नाम सुन रखा है और बायर कंपनी का सबसे पुराने उत्पादों में से एक उत्पाद है और बाजार में ये दवाई अच्छी खासी पेट रखती है, तो इसीलिए इसकी ज्यादा जानकारी के साथ में इस वीडियो में हम आपको Larvin के उपयोग के फसलें बताएंगे कि कौन-कौन सी फसल में आप इसको उपयोग में ले सकते हैं, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे, इसकी डोज यानी कि इसकी मात्रा के बारे में बताएंगे कि कितनी मात्रा में आपको Larvin दवाई लेनी है, कितने लीटर पानी के साथ में इसका घोल बनाना है, कौन-कौन सी फसल में आप इस दवाई को किस प्रकार किस मौसम में और दूसरे kitnashak के साथ या fafundinashak के साथ में कर सकते हैं या नहीं, इसके बारे में तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां देंगे दोस्तों। और वीडियो के अंत में जैसा कि हम हमेशा बताते हैं, दवाई करते समय आपको किन-किन बातों की सावधानी रखनी है उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आपका ज्यादा समय न लेते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक भी अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं कि जो Larvin दवाई है इसका उपयोग आप मुख्य रूप से कपास, तमाम तरह की सब्जियां जैसे कि बंद गोभी, बैंगन, मिर्च, काला चना, अरहर की फसल में कर सकते हैं, या फिर हम कहें कि जिस भी फसल में तंबाकू लट लगती है, बड़ी लट लगती है, गटल बिटल लगती है, या फिर सबसे मोटी लट लगती है, उन सब फसल में आप Larvin दवाई का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसका टेक्निकल नाम है Thiodicarb 75% WP। जी हां दोस्तों, ये टेक्निकल भी बहुत पुराना है और इस टेक्निकल में दमदार तरह की शक्ति है, क्योंकि ये बड़ी से बड़ी लट को भी एक या दो दिन में समाप्त कर देता है और वापस आने भी नहीं देता है। और इसकी डोज का आपको विशेष ध्यान रखना है दोस्तों, बताई गई डोज से ज्यादा आपको नहीं लेनी है। 300 से 400 ग्राम प्रति एकड़ तो आपको कपास और पत्ता गोभी में लेनी है, 200 से 300 ग्राम प्रति एकड़ आपको बैंगन, मिर्च या काला चना या अरहर की फसल में लेनी है, लेकिन बताई गई डोज से आपको बिल्कुल भी डोज ज्यादा नहीं लेनी है। अब बात करते हैं दोस्तों महत्वपूर्ण बातों की। दोस्तों ये तमाम तरह की लट, चाहे वो बोलबर्म हो, डायमंड-ब्लैक मोथ हो, फल छेदक हो, फली छेदक हो आदि तमाम तरह के रोगों को ये रोकथाम करती है, नियंत्रण करती है और इन तमाम तरह की लटों को ये मारती है। ये एक कार्बामेट kitnashak है दोस्तों, जो लेपिडोप्टेरान कीटों के खिलाफ बहुत ज्यादा प्रभावी है। जितनी भी मोटी लटें होती है, तंबाकू लटें होती है, उनके खिलाफ बहुत जबरदस्त असर है। ये लार्वा कीट प्रबंधन कार्यक्रमों के लिए सबसे उपयुक्त है क्योंकि ये संयुक्त ओविसाइडल, लार्वासाइडल, एल्टीसाइडल और अवशिष्ट गतिविधि को प्रदर्शित करता है। और दोस्तों इसकी अवशिष्ट गतिविधि फसल द्वारा नई वृद्धि, अत्यधिक वर्षा या तीव्र और निरंतर कीट दबाव तक नियंत्रण प्रदान करती है। मतलब ज्यादा बारिश में भी ये दवाई काम करती है, अत्यधिक आपके गर्मी में भी काम करती है, ठंडे मौसम में भी काम करती है। आप इसको सुबह डालें, शाम को डालें, किसी और दवाई के साथ में डालें, सिंगल डालें या किसी भी समय डालें, इस दवाई का असर बहुत जबरदस्त रहता है दोस्तों। अगर आपका पौधा 30% तक भी खराब हो गया है तब भी आप इस दवाई को डाल के आपके बाकी के बचे 70% पौधे को बचा सकते हैं। ये दवाई जैसे ही डलती है वैसे ही अपना काम करना शुरू कर देती है और बहुत ही अच्छा काम करके देती है। नुकसान होना उसी समय बंद हो जाता है जब आप Larvin का स्प्रे कर देते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ में ये एक मजबूत पेट का जहर होने के कारण सेप्टेडोप्टेरा एसपीपी जैसे गैग्रिए पॉलीफेगस लीफ फीडर के नियंत्रण के लिए सबसे अच्छा समाधान प्रदान करता है। और ये एक उपयोगकर्ता को लेपिडोप्टेरा को नियंत्रित करने के लिए एक शक्तिशाली उपकरण और अन्य कीटनाशकों के प्रतिरोध की शुरुआत में देरी के लिए घृणी स्प्रे कार्यक्रमों में उपयोग के लिए एक व्यवहार्य विकल्प प्रदान करता है। और दोस्तों साथ ही साथ में इसके kitnashak गुण उच्च तापमान, कोई सा भी तापमान हो या प्रकाश से प्रतिकूल रूप से प्रभावित नहीं होते। कम अगर धूप हो, ज्यादा अगर धूप हो, कम बारिश हो, ज्यादा बारिश हो, ज्यादा हवाएं चल रही हो, नहीं चल रही हो, तापमान अनुकूल हो, प्रतिकूल हो, किसी भी मौसम, किसी भी व्यवहार, किसी भी कंडीशन में Larvin का रिजल्ट एक नंबर मिलता है दोस्तों। पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता इतनी बढ़ा देती है कि पौधा बिल्कुल हरा भरा तंदुरुस्त मस्त खिलखिलाता रहता है, फलियां एकदम चकाचक रहती है। सोयाबीन में तो इसका बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट आता है दोस्तों। और हम आपको बता दें कि चित्र के जरिए जितने भी कीट देख रहे हैं ना, इनको तो साफ करती है ये तना छेदक, साइला, प्लांट हॉपर, सफेद मक्खी, लीफ हॉपर, जैसिड्स और साथ में मच्छर बग, एफिड्स, पत्ता फोल्डर, थ्रिप्स, इसके अलावा दोस्तों तमाम तरह की तंबाकू लट, तमाम तरह की कैटरपिलर लट, तमाम तरह की हरी गंडारे, तमाम तरह की भूरी गंडारे और तमाम तरह के रोगों को, तमाम तरह के कीटों को ये खत्म करता है। इसका एक और बहुत अच्छा फॉर्मूला है दोस्तों, क्योंकि इसमें हरे रंग का निशान है तो ये जो मित्र कीट होते हैं उस पर कोई भी दुष्प्रभाव नहीं रखता। ये इसकी एक और बहुत बड़ी खासियत है जो हमने इस महत्वपूर्ण बातों में भी डिस्कस नहीं करी है, लेकिन हमने क्योंकि इस दवाई का प्रैक्टिकल करा है तो हमें इसका ये भी एहसास है। तो दोस्तों ये थी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां। अब बात करते हैं सावधानियों की। सावधानी रखना बेहद जरूरी है दोस्तों, क्योंकि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। सबसे पहली बात तो दोस्तों ये पाउडर नुमा दवाई है, तो इसको आपको क्या करना है, डायरेक्ट पाउडर को स्प्रे टैंक में नहीं डालना है। पहले इस पूरी थैली का आपको एक बाल्टी में घोल बना लेना है और फिर उस घोल को बताए गए ग्राम के हिसाब से <coughs> ग्लास में कन्वर्ट करके फिर आपको उसको स्प्रे टैंक में डालना है। इससे क्या होगा, दवाई पूरी एक समान रूप से घुल जाएगी और ऐसा नहीं होगा कि किसी स्प्रे टैंक में तो ज्यादा दवाई काम में आ गई और किसी में <coughs> कम काम में आ गई। दवाई छिड़काव जब भी आप करें, हाथ के दस्ताने, मुंह पे मास्क हमेशा लगा होना चाहिए दोस्तों। जब भी आप खेत में स्प्रे करने जाएं तो भूखे पेट आपको नहीं जाना है, अच्छे से खाना खा के अच्छे तापमान में आपको स्प्रे करने जाना चाहिए। बेहतर परिणामों के लिए दोस्तों हमेशा नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही उपयोग करना है। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी स्प्रे नहीं करना है दोस्तों। जिस दिशा में हवा बह रही हो उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है। उससे ये होगा दोस्तों कि जैसे हवा बहेगी उस जगह अगर आप स्प्रे करेंगे तो दवाई की एक बूंद भी वेस्ट नहीं जाएगी, आसपास की मेड़ों में नहीं लगेगी और साथ ही साथ में आपके मानव शरीर पर भी नहीं लगेगी दोस्तों। और दोस्तों ये चाहे Larvin पैकेट में आता हो, बॉटल में आता हो, कट्टे में आता हो, किसी भी फॉर्म में आता हो, कोई सी भी दवाई किसी भी फॉर्म में आती हो, ये सभी केमिकल फॉर्मुलेशन से बने होते हैं, रासायनिक पद्धति से बने होते हैं और इनमें कहीं ना कहीं जहर की मात्रा होती है। तो जो ये खाली चीजें बचती हैं इनको तोड़ मोड़ के नष्ट करके वहीं जमीन में हमें गाड़ के चले आना है। अन्य किसी भी उपयोग में हमें इनको बिल्कुल भी नहीं लेना है। उसके साथ साथ दोस्तों एक Larvin में ये सावधानी जरूर रखनी है कि Thiodicarb जलीय जीवों के लिए जहरीला है, इसलिए जल निकायों या मछली पालन क्षेत्र के पास इसका उपयोग नहीं किया जाना चाहिए। ये भी आप Larvin दवाई करते समय बहुत ज्यादा सतर्कता बरतें। मधुमक्खी पालन के क्षेत्रों के पास भी इसका उपयोग नहीं करना है और फूलते प्याज के समय भी इसका उपयोग नहीं करना है, जब प्याज अपना तंदुरुस्ती ले रहे हो या प्याज का आकार अच्छा बढ़ रहा हो, प्रोडक्शन अच्छा आ रहा हो, उस समय भी आपको इसका उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों ये थी तमाम सावधानियां Larvin दवाई के बारे में और आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे बायर कंपनी की एलेंटो दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, बहुत ही जबरदस्त ये वीडियो होने वाला है क्योंकि बहुत रोचक और बहुत अच्छी जानकारी हम लेकर आएंगे एलेंटो दवाई के बारे में। दोस्तों अगर अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए दोस्तों, और नोटिफिकेशन का बेल आइकन तो जरूर प्रेस करना है क्योंकि जैसे जैसे आप नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आने वाले वीडियो की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलेगी और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहेगा। दोस्तों नमस्कार।